नमस्कार मित्रों, आज हम इस वीडियो में बात करेंगे एएनएम जीएनएम की सैलरी के बारे में। दो साल तक कितनी मिलेगी, दो साल बाद में सैलरी कितनी मिलेगी, कितने रुपए की कटौती होगी, पूरी जानकारी आपको इस वीडियो के अंदर मिलेगी। यदि आप हमारे यूट्यूब चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। सबसे पहले देखते हैं एएनएम की सैलरी। देखिए मित्रों, यह है एएनएम भर्ती का ऑफिशियल प्रेस नोट। इसमें देख सकते हो आप पे मैट्रिक लेवल एट के तहत आपकी सैलरी बनेगी। लेवल एट के तहत आपको सैलरी मिलेगी और जो पे ग्रेड है वो अट्ठाईस सौ के हिसाब से सैलरी मिलेगी। कौन से पे ग्रेड के हिसाब से? अट्ठाईस सौ पे ग्रेड के हिसाब से सैलरी मिलेगी और आपको दो साल तक वो सैलरी मिलेगी, वो मिलेगी अठारह हज़ार पाँच सौ रुपये। कितने रुपए मिलेगी? अठारह हज़ार पाँच सौ रुपये लेवल एट के तहत है ये मिलेंगे। उसके बाद में अठारह हज़ार पाँच सौ में से दस परसेंट आपका पीएफ के रूप में कट जाएगा। कितना कटेगा? दस परसेंट है आपका पीएफ के रूप में कटेगा। जो रुपए कटेंगे दस परसेंट, दस परसेंट सरकार शामिल करेगी और जब आप रिटायरमेंट हो जाओगे तब उसे आपका जो पेमेंट है वो मिलेगा। जो दस परसेंट कटेगा और दस परसेंट सरकार की तरफ से इसमें मिलाया जाएगा, तो वो आपका जब आप रिटायरमेंट हो जाओगे उस समय मिलेगा। तो लेवल है वो एट के तहत आपकी एएनएम की सैलरी है वो बनेगी। दो साल तक आपको न तो डीए मिलेगा और न ही टीए मिलेगा और न ही एचआरए मिलेगा। केवल फिक्स पे, पे, पेमेंट है वो मिलेगा अठारह हज़ार पाँच सौ, जिसमें दस परसेंट की आपकी कटौती हो जाएगी, यानी एक हज़ार आठ सौ पचास रुपये आपके कट जाएंगे और उसके बाद जो रुपये बचेंगे वो आपके अकाउंट में आएंगे। अब हम बात करते हैं एएनएम में भर्ती में दो साल बाद में कितनी सैलरी मिलेगी। ये आप देख सकते हो राजस्थान पे मैट्रिक का फॉर्मेट है, इसमें ये लिखी हुई है साफ साफ लेवल एट के तहत है, पे ग्रेड अट्ठाईस सौ के तहत है, वो मिलेगी छब्बीस हज़ार तीन सौ रुपये। कितने मिलेंगे आपको दो साल बाद, यानी आपका प्रोबेशन पीरियड कंप्लीट होने के बाद आपको मिलेंगे छब्बीस हज़ार तीन सौ रुपये, ये आपकी सैलरी बनेगी बेसिक। उसके बाद में आपको डीए मिलेगा और टीए मिलेगा। उसके बाद में आपका सोलह परसेंट मिलेगा HRA, how house rent allowance है वो मिलेगा। उसके हिसाब से आपकी कुल सैलरी बन जाएगी लगभग तीस इकतीस हज़ार आपकी दो साल बाद में सैलरी बन जाएगी। और कटौती की मैंने बात कर दी, और तीस इकतीस हज़ार आपकी दो साल बाद में सैलरी बन जाएगी। अब हम बात करते हैं जीएनएम की सैलरी के बारे में। देखिए मित्रों, ये है जीएनएम भर्ती यानी नर्स श्रेणी द्वितीय यानी नर्स सेकंड ग्रेड है भर्ती का है, तो लेवल है आपका ग्यारह के तहत आपको सैलरी मिलेगी। कौन से लेवल? लेवल ग्यारह यानी बयालीस सौ पे ग्रेड के आपके हिसाब से आपको सैलरी मिलेगी। कौन से पे ग्रेड? बयालीस सौ पे ग्रेड के हिसाब से सैलरी मिलेगी और आपके कुल सैलरी बनेगी वो बनेगी छब्बीस हज़ार पाँच सौ रुपये। कितनी बनेगी? लेवल ग्यारह पे ग्रेड बयालीस सौ के हिसाब से आपकी मिलेंगी छब्बीस हज़ार पाँच सौ, जिसमें दस परसेंट की पीएफ के रूप में आपकी कटौती हो जाएगी, यानी छब्बीस सौ पचास रुपये है वो आपको कट जाएंगे और बाकी बचे है वो आपके अकाउंट में आ जाएंगे। ये मिलेंगे आपको दो साल तक आपको ये सैलरी मिलेगी और दो साल तक आपको न तो डीए मिलेगा, न टीए मिलेगा और न ही एचआरए मिलेगा। फिक्स पेमेंट है वो मिलेगा, जिसमें दस परसेंट की कटौती हो जाएगी। और दो साल बाद में कितनी बनेगी वो हम देखते हैं आगे। देखिए दोस्तों, ये राजस्थान पे मैट्रिक का फॉर्मेट है लेवल ग्यारह के तहत। आप देख सकते हो इसमें लिखा हुआ है खुल साफ साफ, लेवल ग्यारह के तहत है बयालीस सौ पे ग्रेड के हिसाब से आपको सैलरी मिलेगी। वो मिलेगी अड़तीस हज़ार आठ सौ रुपये। कितने मिले? सॉरी, सैंतीस हज़ार सैंतीस हज़ार आठ सौ रुपये तो आपकी ये सैलरी मिलेगी। उसके बाद में आपका डीए मिलेगा और टीए मिलेगा और उसके बाद में सोलह परसेंट है वो मिलेगा HRA, house rent allowance है वो मिलेगा आपका सोलह हज़ार सोलह परसेंट है वो मिलेगा एचआरए। तो आपकी कुल है सैलरी लेवल ग्यारह के तहत मिलती है सैंतीस हज़ार आठ सौ। तो हम सब मिला करके यानी डीए, टीए और एचआरए मिला करके आपकी कुल सैलरी हो जाएगी लगभग बयालीस हज़ार रुपये। कितनी हो जाएंगी आपकी सैलरी? कुल आपकी हो जाएगी बयालीस हज़ार आपकी सैलरी हो जाएगी। उसके बाद में हर साल, दो साल के बाद में हर साल आपकी सैलरी है वो बढ़ती जाएगी और दस परसेंट की कटौती वो तो पीएफ के रूप में होगी। और जब आप रिटायरमेंट हो जाओगे तो उस समय आपको ये वो है दस परसेंट तो कटौती और दस परसेंट सरकार है अपने में से मिला करके आपको वो दे देंगे। ठीक है, ये मैंने पूरा जानकारी आपको बता दी है। दो साल तक कितनी मिलेगी, दो साल बाद में कितनी मिलेगी, कटौती कितनी होगी, मैं मैंने पूरा बता दिया। आपको ये जानकारी अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और दोस्तों को शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। और इसमें कोई गलती रह गई है तो आप बिल्कुल कमेंट कर सकते हो। और आपको ये वीडियो पसंद आता है तो दोस्तों को शेयर करना बिल्कुल ना भूलें।